एपिसोड स्टार्ट करने से पहले अभी तक क्या हुआ है मैं फिर से बता देता हूँ। लिंसू डेथ पाथ को पार कर रहा होता है, जहाँ पर वो लुओ से दोबारा मिल जाता है और वो उसी के साथ वो दोनों एक साथ पाथ को पार करना स्टार्ट कर देते हैं। और पार करने के बाद उन सभी लोगों को एक आखिरी ट्रायल को पास करना पड़ता है, जिससे कि वो लोग आराम से पास करके सेंट एकेडमी में एंटर कर जाते हैं। और उनके कॉम्बैट पावर के अनुसार सभी लोगों को अलग अलग क्लास में डाल दिया जाता है। लिंसू का कॉम्बैट पावर उसका डिस्गाइज स्किल के कारण काफ़ी ज़्यादा कम दिखाई देता है, इसलिए उसे क्लास टेन में डाल दिया जाता है। और लुओ को कॉम्बैट पावर ज़्यादा होता है, इसलिए उसे क्लास वन में डाला जाता है। लिंसू अपना क्लास का मॉनिटर बन जाता है और उसे डेथ पाथ में काफ़ी सारी चीज़ें मिला होता है, जिसे वो एक्सचेंज करके मालामाल हो जाता है, क्योंकि एकेडमी में पैसा काम नहीं करता है, सिर्फ वहाँ का पॉइंट ही काम करता है जो कि उन्हें अर्न करना पड़ता है। और उन्हें रहने के लिए भी कोई भी ड्रोन प्रोवाइड नहीं किया जाता है, बल्कि उन्हें अपने ही पॉइंट का यूज करके हाउस को रेंट लेकर रहना पड़ता है। और इसमें वो उसको एक ऑफर देती है और वो होता है कि वो दोनों आधा आधा पैसा मिलाकर विला को रेंट लेंगे, जिसमें वो दोनों एक साथ रहना स्टार्ट कर देते हैं। और दो फ्लोर होने के कारण वो लोग अलग अलग फ्लोर में रहते हैं। कुछ लोग लिंशू को प्रोवोक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन डार्क में ही लुओ उन सभी लोगों से डील कर लेती है। लेकिन वो लिन को कुछ भी बताती या फिर जताती नहीं है कि वो उसकी केयर करती है। सब कुछ ठीक ही चल रहा होता है, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद उनका एग्जाम आने वाला होता है, इसीलिए सभी लोग और ज़्यादा प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देते हैं। अब आगे तो अब एपिसोड की शुरुआत में लिन को Arena Tower के बारे में पता चलता है। Arena Tower में एक सौ फ्लोर होता है। एकेडमी स्टूडेंट को उनके कॉम्बैट एबिलिटी के अनुसार रैंक करते रहती है और उस टावर पर टॉप हंड्रेड लोग होते हैं, इसलिए अगर कोई फर्स्ट फ्लोर वाले को भी हरा देगा तो वो टॉप हंड्रेड में आ जाएगा। एकेडमी हर वीक री असाइन और री रैंक करते रहती है। चैलेंजर को मोटिवेट करने के लिए एकेडमी अलग अलग फ्लोर के लिए अलग अलग रिवॉर्ड पॉइंट भी देते रहती है। सभी ईयर चैलेंजर के लिए अलग अलग वीकली लीडर बोर्ड भी होता है और एकेडमी टॉप टेन वाले को अलग से भी रिवॉर्ड पॉइंट देते रहती है। इसके बाद फर्स्ट ईयर के लीडर बोर्ड को दिखाते हैं, जहां पर फर्स्ट प्लेस पर झुओ की सिंह होता है जो कि बीस फ्लोर तक गया होता है। सेकंड प्लेस पर वो यांग हुआंग होता है जो कि नाइनटीन फ्लोर तक गया होता है। थर्ड प्लेस पर तियानजी झाई होता है जो कि अठारह फ्लोर तक गया होता है और फोर्थ प्लेस पर लुओ होती है जो कि सत्रह फ्लोर तक गई होती है। लुओ को फोर्थ प्लेस पर देखकर लिंचू थोड़ा सा चौंक जाता है और वो भी उसमें पार्टिसिपेट करने चला जाता है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट अर्न कर लेगा और वो उसे काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार भी लग रहा होता है। उसे देखकर कुछ लोग उसका मजाक उड़ाना स्टार्ट कर देते हैं। इसके बाद लिन टावर में एंटर कर जाता है, जहाँ पर एक मैच अभी अभी खत्म हुआ होता है और ओला नाम का बंदा जीत गया होता है। और जैसे लिंसू एंटर करता है उसका वर्सेस सेकंड ईयर ओला का मैच प्रिपेयर हो गया होता है। ये देखकर वो थोड़ा सा चौंक जाता है, क्योंकि जैसे वो आया उसका टर्न आ गया। लिंसू अरीना में जाने लगता है। उससे जाता देखकर सभी लोग उसे मॉक करना स्टार्ट कर देते हैं कि एक और फर्स्ट ईयर वाला चैलेंज करने आ गया है। मैं तो सोच रहा हूँ कि हारने के बाद वो रोएगा या फिर हंसेगा। रेफरी कहता है कि वो बहुत ही ज़्यादा रोएगा क्योंकि मेरा मशीन उसे रैंक थ्री का दिखा रहा है और जो अभी अभी हार के गया वो रैंक फोर का था। वहीं पर ओला लिन को मॉक करते हुए कहता है क्या हम लोग वेपन का यूज करके फाइट करने वाले हैं या फिर फिस्ट फाइट करने वाले हैं। लिन अपना बैग उतारते हुए कहता है ये तो सिर्फ पहला ही फ्लोर है, इसमें वेपन का यूज करने का क्या जरूरत है, तुम्हें हराने के लिए तो मेरा हाथ ही काफ़ी है। ये सुनकर ओला गुस्सा हो जाता है और वो उस पर बस्ट सैडल फिस्ट से हमला कर देता है, लेकिन वो उसके अटैक को आराम से डॉज करके उसे खाने पीने पर दे देता है।
ये देखकर जो लोग उसे मॉक कर रहे होते हैं, मजाक उड़ा रहे होते हैं, उनका मुँह ही बंद हो जाता है। इसके बाद पांचवें फ्लोर को दिखाते हैं जहाँ पर एक लड़की होती है जो उससे कहते हैं क्या तुम मुझसे अपना फिस्ट का यूज करके फाइट करने वाले हो, अपना वेपन का यूज करो नहीं तो तुम हार जाओगे। लिन अपने स्फीयर निकाल कर उसे केयरफुल रहने के लिए बोलकर उसे हरा देता है। इसके बाद सिक्स फ्लोर सेवन फ्लोर वो आसानी से जीतते जाता है और वो ऐसे ही करते करते वो ट्वेंटी फ्लोर पर पहुंच जाता है। ये देखकर रेफरी का दिमाग काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाता है और वो अपने लैपटॉप को पटकने की कोशिश करते हुए इरिटेट होने लगा होता है कि क्या वो सच में फ्रेशमैन है या फिर नाटक कर रहा है। इसके बाद बीसवें फ्लोर के मैच को दिखाते हैं जहाँ पर उसका अपोनेंट फिफ्थ रैंक का मार्शल आर्टिस्ट होता है और उसका नाम बक होता है। ये देखकर लिन सोचते हैं कितना कम फ्लोर पर ही पांचवा रैंक का मार्शल आर्टिस्ट आ गया है तो ये काफ़ी ज़्यादा करीबी मामला होने वाला है। और फर्स्ट रैंक वाला जुआ की सिंह जो कि जो कि स्काई एकेडमी से आया है, इससे हार गया था। वहीं पर बक उससे कहते हैं कि एक रैंक थ्री का इतना दूर पहुंच गया है, लगता है कि इस साल के फ्रेशमैन को कम समझा नहीं जाना चाहिए। मैंने आज एक फ्रेशमैन को हराया है और सुना है कि वो स्काई एकेडमी का जीनियस था, उसका कॉम्बैट एबिलिटी उतना भी बेकार नहीं था, लेकिन वो सिर्फ दस मिनट तक ही टिक पाया था। मैं सोच रहा हूँ कि तुम कितने देर तक टिक पाओगे। लिन कहता तुम ज़्यादा चिंता मत करो। ये बोलकर वो दोनों फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। इसके बाद झुआ की सिंह को दिखाते हैं जहां पर उसका दोस्त उसे उस लाइव मैच के बारे में बताता है कि सिंह पूछता है क्या वो भी मेरे तरह पहले क्लास से है। उसका दोस्त बताता है नहीं बल्कि वो क्लास टेन से है। ये सुनकर वो काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है और हैरानी से कहता है क्या वो कचरा क्लास से है। की सिंह लिन को देखकर और ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है क्योंकि वो लुओ के काफ़ी ज़्यादा करीब होता है और सोचता है कि वो तो टेन क्लास में है ना, इसका मतलब उसका कॉम्बैट एबिलिटी तो बेकार होना चाहिए ना। इसके बाद उस मैच को दिखाते हैं जहां पर लिन उसे थोड़ा सा इंजर्ड कर देता है। ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गया होता है क्योंकि वो पाँचवें रैंक का होता है और लिन तीसरे रैंक का होता है और उससे इंजर्ड होकर वो काफ़ी ज़्यादा ह्यूमिलिएशन फील करने लगा होता है। ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में उस पर हमला करने लगता है। लिन उसके अटैक को ब्लॉक तो कर देता है लेकिन फिर भी आफ्टर शॉक से काफ़ी दूर फेंका जाता है और सभी लोग बक का इंजर्ड होने का बातें कर रहे होते हैं। उनकी बातें सुनकर बक और ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उसके तरफ बढ़ते हुए कहता है कि तुमने मुझे सक्सेसफुली प्रोवोक कर दिया है, इसलिए अब मुझे सीरियस होना पड़ेगा। ये बोलकर वो उस पर पहले से ज़्यादा ताकत से हमला करने लगता है। लिन उसके अटैक को ब्लॉक तो कर ले रहा होता है लेकिन आफ्टर शॉक से उसे भी दर्द हो रहा होता है। वहीं पर वो उस पर काफ़ी खतरनाक हमला करते हुए कहता है कि इसे डॉज करके दिखाओ फिर मानता हूँ। लिन उसके अटैक को डॉज करके सोचता है कि काफ़ी लंबे टाइम के बाद इतना सीरियसली फाइट कर रहा हूँ, आखिरी दम तक फाइट करने का फीलिंग ही अलग होता है। वहीं पर लिन को मुस्कुराते हुए देखकर वो कंफ्यूज हो जाता है कि मुझसे कमज़ोर होने के बावजूद भी वो डर क्यों नहीं रहा है और उसे हराने के लिए वो और ज़्यादा डिटरमाइन हो जाता है कि अगर ऐसे ही चलता रहेगा तो मैं ही हार जाऊंगा। ये सोचकर वो उस पर अपना ताकतवर स्किल से हमला कर देता है जिससे लिन बर्फ के अंदर जम जाता है। ये देखकर सभी लोग बातें करना स्टार्ट कर देते हैं कि फाइनली वो हार ही गया। और वहीं पर लिन को काफ़ी ज़्यादा ठंड लग रही होती है और वो अपना विनिंग कार्ड फ्यूरी का यूज करने के बारे में सोच लेता है। वहीं पर विनर का अनाउंसमेंट नहीं सुनकर बक रेफरी से पूछते कभी तक विनर अनाउंस क्यों नहीं हुआ है। रेफरी कहता है कि अगर वो दस सेकंड तक मूव नहीं कर पाएगा या फिर अरीना से बाहर चला जाएगा तो तुम अपने आप ही जीत जाओगे। ये सुनकर वो उसके तरफ बढ़ते हुए कहता है अगर ऐसी बात है तो ठीक है, मैं अभी उसे लात मारकर अरीना से बाहर करके आता हूँ। और जैसे ही वो उसके करीब जाता है लिन उस पर सरप्राइज हमला कर देता है ये देखकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। वहीं पर बक उस सरप्राइज हमला से काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गया होता है और वो उसके फ्लेम से खुद को बचाने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन तभी लिन उस पर फिर से हमला कर देता है, जिससे वो अरीना से बाहर कर दिया जाता है और वो हार जाता है, जिसके कारण लिन आराम से जीत जाता है। ये देखकर किसी को भी अपने आंखों पर भरोसा हो ही नहीं रहा होता है। तभी लिन वहाँ से जाने लगता है। ये देखकर रेफरी पूछते हैं, क्या तुम ट्वेंटी फर्स्ट फ्लोर वाले से फाइट नहीं करने वाले हो क्या? लिन मना करते हुए कहता है कि मैं कल फाइट कर लूँगा। तभी रैंक अपडेट होता है और फर्स्ट प्लेस पर लिन आ जाता है। ये देखकर वो समझ जाता है कि कीशिंग बक को हरा नहीं पाया था। वहीं पर कीशिंग को दिखाते हैं जहाँ पर वो अपने दोस्त से कहता है कि उसका लेवल तुमसे कहीं ज़्यादा हाई है, उसका कुछ करना पड़ेगा। अगले सीन में लिन को दिखाते हैं जो कि फ्यूरी का यूज करने के कारण काफ़ी ज़्यादा थक गया होता है, इतना कि उससे चला भी नहीं जा रहा होता है। लेकिन तभी वहाँ पर कुछ लोग उसका मजाक उड़ाते हुए उसके तरफ आ रहे होते हैं कि कंपटीशन में तो तुम काफ़ी ज़्यादा फियर्सली फाइट कर रहे थे, लेकिन अब तो तुम एक डेड डॉग के जैसा लग रहे हो। बक तुमसे हार गया क्योंकि वह थका हुआ था, तुम जीते क्योंकि तुम्हारे पास एक एडवांटेज था। लिन कहता है कि बक मुझे हरा नहीं पाया, सिर्फ यही सच्चाई है और तुम लोग मुझसे कल अरीना में मिल जाना। वो लोग आगे आते हुए कहते हैं कि इस साल का न्यू कमर तो सच में काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। वो सभी लोग आकर बीसवें फ्लोर तक पहुंच गए हैं और मैंने उन सभी लीडर बोर्ड वाले को बैकग्राउंड को भी चेक कर लिया है और उन सभी लोगों के पास इंप्रेसिव बैकग्राउंड है, लेकिन तुम्हारे पास नहीं है। लिन कहता तो मेरे पास कोई भी बैकग्राउंड नहीं है, इसलिए मैं तुम लोगों का टारगेट बन गया हूँ। वैसे तुम लोगों को पता कैसा चला कि मेरे पास कोई भी बैकग्राउंड नहीं है? ये सुनकर एक बंदा उसका कॉलर पकड़ते हुए उस पर हाथ उठाते हुए कहता है कि मैंने बक के विक्ट्री पर बेट किया था, लेकिन तुम्हारे वजह से मैं हार गया। लेकिन उसका पीटने से पहले लुवो आकर उसका हाथ पकड़ लेती है और उसे जाने के लिए कहती है। ये देखकर लिन कहता है, देखा मेरा सपोर्ट आ गया है। वहीं पर वो उसका हाथ पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर का यूज करते हुए कहती है कि सुनाई नहीं दिया, मैंने कहा जाने दो उसे। ये देखकर बाकी के बंदे भी उस पर हमला करने जाते हैं, लेकिन वही अकेले उन सभी लोगों को खाने पीने पर देने लगती है। पिटाई खाने के बाद वो सभी लोग वहां से भाग जाते हैं। लिन उसे thanks बोलकर पूछता है कि तुम्हें कैसा पता चला कि मैं यहाँ पर होऊंगा? वो कहते हैं कि मैं लाइव मैच देखने के बाद तुम्हें यहाँ पर ढूंढने आई थी। पाँच घंटे तक ग्रेविटी रूम में रहने के बाद टावर में चैलेंज करने गए थे। क्या तुम्हें मौत से डर वर नहीं लगता है क्या? क्या तुम चल सकते हो? ये सुनकर वो नाटक करते हुए कहने लगा होता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ और मैं कुछ देर तक बस आराम करना चाहता हूँ। ये बोलकर वो सोचते हैं कि हालांकि ये काफ़ी ज़्यादा फियर्स है, लेकिन फिर भी ये मेरी चिंता करती है। तभी वो उसे उठाकर लेकर जाने लगती है। ये देखकर वो हेजिटेट होते हुए कहने लगा होता है कि एक लड़का होने के कारण मैं तुम्हें ये कैसे करने दे सकता हूँ। वो कहते हैं ज़्यादा सोचना बंद करो, मैं बस तुम्हारा एहसान चुका रही हूँ। इसके बाद वो उसे लेकर जाने लगती है और काफ़ी सारे लोग उसे देखकर उन्हीं लोगों के बारे में बातें कर रहे होते हैं और बहुत ही ज़्यादा जेलस भी हो रहे होते हैं। और कुछ देर के बाद वो लोग अपने विला के पास पहुँचने वाले होते हैं, लेकिन तभी वो लुओ को काफ़ी करीब से देखकर उसकी ब्यूटी में मेस्मराइज हो जाता है और सबकॉन्शियसली वो उसके गाल में किस कर देता है। लेकिन जल्दी होश में आकर काफ़ी ज़्यादा पैनिक करना स्टार्ट कर देता है और घबराते हुए कहने लगा होता है कि वो गलती से हो गया और काफ़ी ज़्यादा पैनिक करने लगा होता है। लेकिन तभी वो उसे उठाकर पटकते हुए कहते कि मुझे किस करने की आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई। और काफ़ी ज़्यादा मर्डरस इंटेंशन के साथ वो उसके तरफ बढ़ने लगती है। ये देखकर लिंसू की काफ़ी ज़्यादा फटने लगी होती है और वो उससे काफ़ी ज़्यादा माफ़ी मांगने लगता है, लेकिन वो उसे नहीं मारती है। और इसके बाद वो लोग अपने विला में जाकर डिनर करने लगते हैं।
लेकिन लिन इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होता है कि वो मुझे इतनी आसानी से माफ़ कैसे कर दी, कहीं इसका मतलब वो मुझे सच में पसंद तो नहीं करती है ना। यही सब सोच सोच कर वो काफ़ी ज़्यादा ब्लश कर रहा होता है। तभी वो खाकर वो उससे पूछती है क्या तुम्हें अब अच्छा फील हो रहा है। अचानक ये सुनकर वो थोड़ा सा चौंक जाता है और कहता है कि मुझे थोड़ा थोड़ा अच्छा फील हो रहा है। वो उठकर जाते हुए कहते हैं अब खाना खाना बंद करो और ट्रेनिंग करने के लिए चलो। लिन कहता है खाने के तुरंत बाद ट्रेनिंग, उससे तुम्हारा पेट दर्द नहीं करेगा क्या? ये बोलकर वो सोचता है कि जरूर वो इस मौके का फ़ायदा उठाकर मुझे पीटना चाहती है। लगता है कि वो उस इंसिडेंट को लेकर मुझे इतनी आसानी से माफ़ नहीं करने वाली है। इसके बाद उनका ट्रेनिंग प्लेस को दिखाते हैं जहाँ पर वो लोग ट्रेनिंग कर रहे होते हैं और लुओ उसका प्रोग्रेस देखकर सोच रही होती है कि इसका पावर कल से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। जितना ज़्यादा लेवल हाई होता है प्रैक्टिस करना और ज़्यादा हार्ड होते चला जाता है, लेकिन इसको लेकर ऐसा लगता है जैसे कि इसे डिफिकल्टी से कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है और ये तो रैपिड इंप्रूवमेंट कर रहा है। ये सब सोचकर वो उस पर और ज़्यादा पावर का यूज करके हमला करने लगती है। ये देखकर वो उसे डिच करते हुए कहता है आराम से, क्या तुम अपने हस्बैंड का मर्डर करना चाहती हो? ये सुनकर वो और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो उस पर और ज़्यादा पावर से हमला कर देती है, जिससे उसका वेपन हाथ से छूट जाता है, इसलिए वो सरेंडर कर देता है। ये देखकर वो उससे कहते कि मैंने देखा है कि तुम भी बेस्ट सेटर फिस्ट का प्रैक्टिस किए हो, चलो देखते हैं कि किसका फिस्ट ज़्यादा पावरफुल है। ये बोलकर वो उस पर बेस्ट सेटर फिस्ट से हमला कर देती है, जिससे वो बहुत ही मुश्किलों से बच पाता है। लेकिन तभी वो काफ़ी तेज़ स्पीड में गायब हो जाती है और उसके पीछे चली जाती है और उस पर पीछे से हमला कर देती है, जिससे वो काफ़ी दूर फेंका जाता है और कहने लगा होता है कि बहुत ही दर्द हो रहा है। वो कहती है नाटक करना बंद करो और पावर को फील करो। ये बोलकर वो फिर से हमला कर देती है, लेकिन इस बार वो उसके अटैक को डोज करते हुए सोचता है कि क्या ये एक लड़की का फिस्ट है, ये तो किसी गोरिल्ला जितना पावरफुल लग रही है। तभी वो एक फुटवर्क का यूज करके वहाँ से पीछे चला जाता है। ये देखकर वो और भी ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है और सोचती है ये तो काफ़ी जल्दी इंप्रूव कर लिया है। जब मैं इससे ए ट्वेंटी एरिया में मिली थी तब वो रैंक वन का मार्शल आर्टिस्ट भी नहीं था, लेकिन अब ये सक्सेसफुली रैंक थ्री का बन गया है और सेंट एकेडमी में भी आ गया है और अपने स्कूल के दूसरे दिन रैंक फाइव वाले को भी हरा दिया है। वो यही सब सोच में खो गई होती है। वहीं पर लिन मौके का फ़ायदा उठाकर उस पर हमला करने जाता है, लेकिन तभी वो नोटिस करता है कि वो हिल ही नहीं रही है। ये देखकर वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है कि वो हट क्यों नहीं रही है, इसलिए वो उसे जल्दी से वहाँ से हटने के लिए बोलने लगता है। कोई जवाब ना पाकर वो खुद को रोकने की बहुत ही कोशिश करता है, लेकिन वो खुद को रोक नहीं पाता है और गलती से उसके चेस्ट को टच कर जाता है। ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा पैनिक करने लगा होता है कि मैंने ये जानबूझ के नहीं किया, तुम डोज क्यों नहीं की थी। वहीं पर ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और उसे पीटना स्टार्ट कर देती है। इसके बाद अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां पर लिन अपना मुंह लटका कर बैठा होता है। उसका वैसा हालत देखकर उसके दोस्त पूछने लगे होते हैं कि तुम्हें ये क्या हो गया है। ले ले कहते क्या मिस लू ने आपके साथ ये किया है क्या। दूसरा उसके पास जाकर उसके कान में कहता है कि मॉनिटर, लड़कियों से डील करने के लिए फोर्स का यूज मत कीजिए, अगर आप चाहे तो मैं आपको सिखा सकता हूँ क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारा एक्सपीरियंस है। ये सुनकर लेले उसका कान खींचते हुए कहते हैं क्या सच में तुम्हारे पास उतना सारा एक्सपीरियंस है। ये सुनकर वो डर के मारे कहने लगा होता है मैं तो बस मजाक कर रहा था। तभी एक और बंदा आकर उसे टावर में फर्स्ट प्लेस हासिल करने के लिए कॉन्ग्रेचुलेसन करने लगता है।
ये सुनकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और उसका काफ़ी ज़्यादा तारीफ करने लगते हैं और वो लोग भी उसका जैसा ताकतवर बनने के लिए कहने लगते हैं। लिंसू कहता है हाँ जरूर, क्यों नहीं, इसके लिए पहले ग्रेविटी रूम में जाकर डबल ग्रेविटी बढ़ाकर ट्रेनिंग करो और पाँच घंटे तक वेट ट्रेनिंग करो। इसके बाद ग्रेविटी रूम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो सभी लोग जाकर डबल ग्रेविटी करके प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, लेकिन उनसे उन्हें काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो रही होती है, लेकिन फिर भी वो लोग पाँच घंटे तक संभाल ही लेते हैं। इसके बाद लिन तीन गुना ग्रेविटी करके उन्हें कंटिन्यू करने के बारे में पूछता है, लेकिन ये सुनकर उन सभी लोगों के फट जाती है और वो सभी लोग बहाना बनाकर वहाँ से भागने लगते हैं। तभी वहाँ पर लुओ आकर उससे कहते सिर्फ तीन ही गुना ग्रेविटी, तुम तो काफ़ी ज़्यादा कमजोर हो। लिंसू उससे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? वो कहते हैं कि मेरा कार्ड में पॉइंट खत्म हो गया है, इसलिए मुझे कुछ पॉइंट ट्रांसफर कर दो। ये सुनकर वो अपने मन में सोचता है कि ऐसा ट्रीट करना बंद करो जैसे कि मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ। वहीं पर बाहर से ये सब उसके क्लासमेट देखकर उसका टांग खींच रहे होते हैं कि क्या वो हमारी भाभी है। ये सुनकर लिन उन सभी लोगों को भगा देता है और उन पर गुस्सा हो रहा होता है, लेकिन तभी लुओ पाँच गुना ग्रेविटी को बढ़ा देती है जिससे लिन नीचे गिर जाता है। ये देखकर वो कहने लगा होता है कि क्या तुम मुझे मारने की कोशिश कर रही हो? लुओ उससे कहते क्या सिर्फ इतना कमी तुमसे हैंडल नहीं हो पा रहा है क्या? अगले सीन में क्लास वन के ट्रेनिंग रूम को दिखाते हैं जहाँ पर सभी लोग ग्रेविटी रूम में ट्रेनिंग कर रहे होते हैं और लुओ को वहाँ पर ना पाकर कीसिंग उसके बारे में पूछता है। शाओकी नाम का पर्सन बताता है कि वो क्लास टेन में गई है। ये सुनकर वो कहता है कहीं वो फिर से उसे लिंसू को ढूंढने तो नहीं गई है ना? शाओकी उससे कहता है क्यों ना मैं जाकर उसे एक सबक सिखा दूं। कीसिंग कहता है अभी नहीं, पहले एक चांस ढूंढकर क्लास टेन के गार्बेज को सबक सिखाना पड़ेगा तब। इसके बाद लिन को दिखाते हैं जो कहता है कि मेरे लिए चार गुना ग्रेविटी ही ठीक है। ये देखकर वो कहते हैं कि तुम तो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गए हो। ये बोलकर वो दस हज़ार वोल्ट वाला दो चेन को लेकर आने लगती है। वो देखकर लिंसू की काफ़ी ज़्यादा फटने लगती है और वो कहने लगता है कि तुम इंसान नहीं हो क्या? वो उसके तरफ बढ़ते हुए कहते कि ऐसा ग्रेविटी रूम तो मेरे घर में है और मैं बचपन से ऐसे ट्रेन करते आ रही हूँ और तुम बोल रहे हो कि मैं इंसान नहीं हूँ। ये बोलकर वो उस चेन से उस पर हमला कर देती है जिससे उसे काफ़ी ज़्यादा झटका लगने लगा होता है। वहीं पर बाहर में उसके चीखे सुनकर झैंग कहते हैं कि वो लोग ग्रेविटी रूम में भी फाइट कर रहे हैं। फैंग कहते हैं वो चीख मुझे मॉनिटर के लिए काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा है, जैसा उम्मीद था जितना ज़्यादा खूबसूरत लड़की होगी वो उतना ही ज़्यादा स्कैरी होती है। ये सुनकर लेले उससे पूछते तो तुम्हारा मतलब है कि मैं स्कैरी हूँ? ये सुनकर वो डर जाता है और कहने लगा होता है कि तुम स्कैरी नहीं हो। वहीं पर रूम के अंदर लिन का हालत काफ़ी ज़्यादा खराब हो गया होता है और गिर कर सोचने लगा होता है कि ये इलेक्ट्रिक शॉक तो मेरे एक्सपी को कुछ बढ़ा रहा है, हालांकि ये क्रिस्टल को ऑब्जर्व करने जितना ज़्यादा नहीं है लेकिन फिर भी बीस्ट को मारने से ज़्यादा अच्छा ही है। लगता है कि जब मेरे पास कुछ करने के लिए टाइम नहीं होगा तब मुझे यही करना पड़ेगा। तभी वो उसका कार्ड का पॉइंट यूज करने के बदले उसे एक क्रिस्टल दे देती है। उस क्रिस्टल को देखकर वो काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है और कहने लगा होता है कि मैं इतना प्रेशियस रिवॉर्ड कैसे एक्सेप्ट कर सकता हूँ। ये सुनकर वो कहते तो ठीक है, अगर तुम्हें नहीं चाहिए तो तुम मुझे वापस कर सकते हो। वो मना करना स्टार्ट कर देता है कि तुम्हारा द्वारा दिया गया गिफ्ट को मैं एक्सेप्ट कैसे नहीं कर सकता हूँ। तभी वो वहाँ से चली जाती है। इसके दो घंटे बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर लिन खुद को करंट मरवा रहा होता है, जिससे उसका एक्सपी बढ़ रहा होता है और वो लेवल ट्वेंटी में पहुंच जाता है और उसे बीस पोटेंशियल पॉइंट भी मिल जाता है और वो रैंक फोर का मार्शल आर्टिस्ट भी बन जाता है और उसे डिवोर नाम का एक नया स्किल भी मिल जाता है। ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और वो अपना सभी बीस पॉइंट को अपने फिजिक में ऐड करने के लिए बोलता है और मौका मिलने पर वो डिवोर स्किल को भी यूज करने के बारे में सोच लेता है, लेकिन उसको लेकर उससे ज़्यादा उम्मीदें नहीं होती है क्योंकि वो उसे काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर स्किल लग रहा होता है। इसके बाद एक्सचेंज सेंटर के बाहर में पार्क जे नाम का बंदा और उसके चमचे क्लास टेन वाले का रास्ता रोके होते हैं और उनसे बोल रहे होते हैं कि मैं बस तुम लोगों को बता देना चाहता हूँ कि अब से क्लास टेन वालों को यहाँ से जाना मना हो गया है। क्लास टेन वाला कहता है कि ये रास्ता तुम्हारा नहीं है और एक्सचेंज सेंटर जाने का सिर्फ यही एक रास्ता है। पार्क अपने क्रोच की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि अगर तुम्हें जाना है तो तुम लोगों को मेरे क्रोच से होकर गुजरना पड़ेगा। लेकिन तभी लिन आकर उसके मेन पॉइंट पर अपने पैरों से मारते हुए कहता है कि मेरा पैर तुम्हारे क्रोच के अंडर से जाएगा, जिससे उसे काफ़ी ज़्यादा दर्द होने लगता है और वो वहीं पर गिर जाता है। ये देखकर उसके दोस्त काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और वो लोग उस पर हमला करने जाते हैं, लेकिन लिन उसे काउंटर कर देता है, जिससे उसका हाथ में चोट लग जाती है। और तभी पार्क लिन पर गोल्ड लेवल के स्किल से पीछे से हमला कर देता है और मारकर कहता है कि मेरा ये स्ट्राइक आराम से रैंक थ्री के बिस्ट को मार सकता है। लेकिन वहीं पर लिन को कुछ नहीं हुआ होता है, बल्कि पार्क के पावर को ऑब्जर्व करते हुए सिस्टम उससे कहता है कि बाहरी पावर डिटेक्ट हुआ है, क्या तुम डिवावर स्किल का यूज करना चाहते हो? वो उसे यूज करने के लिए हाँ बोल देता है, इसलिए वो उसका सारा अटैक पावर को ऑब्जर्व कर लेता है, जिससे वो स्किल सिर्फ दस परसेंट चार्ज हुआ होता है और उसे एक हज़ार एक्सपी मिलता है। ये देखकर लिन सोचता है कितना बेकार है, सिर्फ एक ही हज़ार एक्सपी बढ़ाया है। सिस्टम उससे कहता है कि ये स्किल बेकार नहीं है, बल्कि अपोनेंट का अटैक ही बेकार है। तभी लिन उससे पूछते ये तुम क्या कर रहे हो, मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ है। उससे कुछ भी ना हुआ देखकर पार्क काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। तभी लिन उसे खाने पीने पर दे देता है और उसे और ज़्यादा पीटने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर टीचर आकर उन सभी लोगों को शांत करवाते हैं और पार्क को मेडिकल रूम भिजवा देते हैं। लिन अपने क्लासमेट से पूछता है कि आखिर झगड़ा स्टार्ट कैसे हुआ था। वो कहता है कि मैं भी श्योर नहीं हूँ, हम लोग एक्सचेंज सेंटर जा रहे थे लेकिन अचानक वो लोग आकर हमारा रास्ता को रोक दिए थे और हमें पीटने लगे थे। इसके बाद अगले समय मेडिकल रूम को दिखाते हैं, जहाँ पर टीचर उससे पूछते हैं कि क्लास टेन को प्रोवोक करने तुम्हें कौन बोला था। पार्क हिचकिचाते हुए कहता है कि मुझे बस वो लोग पसंद नहीं है। टीचर कहते हैं कि तुम लोगों को यूज किया गया है और जो पर्सन तुम लोगों से फाइट किया था उसका नाम लिंसू है, हालांकि वो क्लास टेन में है लेकिन फिर भी वो फ्रेशमैन का टावर रैंकिंग में नंबर वन पर है। ये सुनकर वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हुए कहते हैं क्या वही है जो कि जो सभी आगे फ्लोर पर चला गया है। और काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होकर कहता है कि वो कमीने लुओ शाओकी ने हमसे झूठ बोलकर ऐसे बंदे को ऑफेंड करवा दिया है जिसे हम लोग ऑफेंड नहीं कर सकते थे। और तभी टीचर वहाँ से जाते हुए कहता है कि दो दिन के बाद फ्रेशमैन का एग्जाम होने वाला है और याद रखना कि तुम लोग क्लास वन हो, क्लास टेन से हारोगे तो पनिशमेंट के लिए तैयार रहना। ये बोलकर टीचर वहाँ से चले जाते हैं और यही बोलने के साथ यहीं पर इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कमेंट शेयर के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a good day.